हेलो फ्रेंड्स, यहाँ पर sail Steel plant Durgapur की तरफ से एक नई वैकेंसी आईटीआई और डिप्लोमा के लिए आ चुकी है, परमानेंट वैकेंसी। तो इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं इस नई वैकेंसी के बारे में। तो अगर आप भी आईटीआई के हैं, डिप्लोमा के हैं और परमानेंट वैकेंसी का वेट कर रहे हैं तो, तो sail की तरफ से, sail Durgapur की तरफ से एक न्यू रिक्वायरमेंट आ चुकी है आईटीआई कैंडिडेट के लिए परमानेंट। तो इस वीडियो में चलिए बात करते हैं वैकेंसी कितनी है, क्या क्वालिफिकेशन है और कैसे आपको इसका फॉर्म फिलअप करना है, एग्जाम सेंटर क्या होगा, सैलरी क्या मिलेगी, सारा डिटेल में बात करें। तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। तो फ्रेंड देख सकते हैं यहाँ पर आपके सामने ऑफिशियल नोटिफिकेशन ओपन कर लिया है स्टील प्लांट दुर्गापुर की तरफ से जो वैकेंसी आई। इसके पहले भी एक वैकेंसी स्टील प्लांट में चल रही है, उसका फॉर्म फिलअप का वीडियो ऑलरेडी चैनल पर अपलोड है। इसके साथ ही एक नई वैकेंसी और आ चुकी है। तो यहाँ पर बहुत सारे वैकेंसी गए हैं, इससे आपको कोई मतलब नहीं है, ये सब हायर ग्रेड की एमबीबीएस के लिए आपको यहाँ पर सीधे लेकर आते हैं नीचे, जो कि डिप्लोमा और आईटीआई के लिए, केवल डिप्लोमा और आईटीआई के पोस्ट की हम बात करेंगे। तो सबसे पहले आईटीआई की बात करते हैं। तो देख सकते हैं यहाँ पर आईटीआई कैंडिडेट के लिए जो वैकेंसी आई, attendant cum technician trainee S one की, जिसके लिए यहाँ पर इलेक्ट्रीशियन के लिए दस वैकेंसी, फीटर के लिए पंद्रह और मशीनिस्ट के लिए दस वैकेंसी है। टोटल यहाँ पर आईटीआई कैंडिडेट के लिए पैंतीस वैकेंसी दिया गया है और इसके लिए आपके पास केवल दसवीं प्लस आईटीआई होना चाहिए। कोई भी एक्सपीरियंस, कोई भी अप्रेंटिस, कुछ जरूरत नहीं। फ्रेशर कैंडिडेट के लिए केवल आप आईटीआई पास हैं, इलेक्ट्रीशियन, फीटर या मशीनिस्ट ट्रेड से, तो आप इस पोस्ट के लिए एलिजिबल हैं और अप्लाई कर सकते हैं। अच्छी वैकेंसी है, परमानेंट वैकेंसी है, जरूर अप्लाई कीजिए अगर आप इन ट्रेड से रिलेट करते हैं। वही डिप्लोमा की बात करें तो डिप्लोमा के लिए operator cum technician, boiler operator की वैकेंसी है। तो इसके लिए यहाँ पर दसवीं प्लस थ्री ईयर्स डिप्लोमा आपके पास होना चाहिए, या तो मैकेनिकल में, इलेक्ट्रिकल में, केमिकल में, या पावर प्लांट में, या प्रोडक्शन में, इसमें से किसी भी, भी ब्रांच में आपके पास डिप्लोमा है तो आप अप्लाई कर सकते हैं। लेकिन डिप्लोमा के लिए एक और क्राइटेरिया है कि फर्स्ट क्लास आपको बॉयलर अटेंडेंट सर्टिफिकेट चाहिए, तभी आप अप्लाई कर सकते हैं। तो इसके लिए यहाँ पर दस वैकेंसी दिया गया है, तो डिप्लोमा वाले देख लीजिए। आईटीआई कैंडिडेट के लिए अच्छा मौका है, पैंतीस वैकेंसी का। यहाँ पर कोई भी एक्स्ट्रा चीज़ क्वालिफिकेशन नहीं चाहिए, केवल आईटीआई है तो आप एलिजिबल हैं। इसके बाद एक चीज़ और बता दें, ऑल इंडिया से कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं और जो रिजर्व कैंडिडेट है उसमें से ओबीसी कैंडिडेट जो है उनका जो कास्ट सर्टिफिकेट होगा वो जो देख सकते हैं एक चार दो हज़ार तेईस से लेकर इकतीस तीन दो हज़ार चौबीस के बीच का ही होना चाहिए, मतलब एक चार दो हज़ार तेईस के बाद का सर्टिफिकेट होना चाहिए। और इनकम सर्टिफिकेट जो, जो है उनका वो भी एक चार दो हज़ार तेईस के बाद का होना चाहिए, तभी वो यहाँ पर रिजर्वेशन का बेनिफिट ले पाएंगे। मोड ऑफ सिलेक्शन यहाँ पर सीबीटी बेस्ड पर टेस्ट कराया जाएगा, आपका एग्जाम होगा उसी के आधार पर आपका सिलेक्शन किया जाएगा, यहाँ पर दिया गया। एग्जाम सेंटर की बात करते हो तो एग्जाम सेंटर यहाँ पर ऑल इंडिया में बनाया जाएगा, लेकिन मेन मेन जगह यहाँ पर दे, देख सकते हैं कौन कौन से सिटी में है, ज़्यादा जगह नहीं बनाया गया है। यहाँ पर भुवनेश्वर, हैदराबाद, कोलकाता, मुंबई और इसके अलावा दिल्ली और पटना और रांची, इतना ही सेंटर आपको यहाँ पर सीबीटी के लिए मिलेगा। तो इसी सेंटर में से आपको एग्जाम देने जाना होगा, इसी सेंटर में से आपको सेलेक्ट करना होगा।
अब बात करते हैं यहाँ पर आईटीआई कैंडिडेट जो है उनका सिलेक्शन, जब उनका सिलेक्शन हो जाता है तो क्या होगा, तो यहाँ पर ट्रेनिंग कराया जाएगा पहले दो साल का। फर्स्ट पहले साल उनको बारह हज़ार नौ सौ रुपये और दूसरे साल यहाँ पर पंद्रह हज़ार का पेमेंट दिया जाएगा, मंथली स्टाइपेंड दिया जाएगा। उसके बाद दो साल के बाद उनको परमानेंट कर दिया जाएगा और उसके बाद उनको परमानेंट करके जो भी इसके अकॉर्डिंग सैलरी मिलती है ठीक ठाक आपको सैलरी मिलेगा। देख सकते हैं यहाँ पर परमानेंट होने के बाद आपको attendant cum technician S one training के रूप में यहाँ पर भर्ती कराया जाएगा, जिसका यहाँ पर बेसिक सैलरी यहाँ पर बताया गया पच्चीस हज़ार से लेकर पैंतीस हज़ार तक है, बेसिक है। इसके अलावा डीए और बाकी जो चीज़ आपको सब अलाउंस दिया जाता है वो सब दिया जाएगा। वहीं डिप्लोमा के लिए जो ऑपरेटर कम टेक्नीशियन की वैकेंसी उनके यहाँ उनके लिए यहाँ पर छब्बीस हज़ार छः सौ से लेकर अड़तीस हज़ार नौ सौ रुपये है, बेसिक है। बाकी इसके अलावा जो भी भत्ते दिए जाते हैं वो सब अलग से मिल जाएगा आपको। इसके अलावा अप्लीकेशन फीस भी रखा गया, तो जो आई कैंडिडेट है अटेंडेंट कम टेक्नीशियन की वैकेंसी है जो उनके लिए यहाँ पर जनरल ओबीसी कैंडिडेट के लिए तीन सौ रुपये, बाकी रिजर्व कैंडिडेट जो है उनके लिए यहाँ पर हंड्रेड रुपये सौ रुपये का पेमेंट रखा गया। वहीं डिप्लोमा कैंडिडेट के लिए पाँच सौ रुपये का पेमेंट नॉर्मल कैंडिडेट के लिए, और जो रिजर्व कैंडिडेट है उनके लिए यहाँ पर डेढ़ सौ रुपये का पेमेंट रखा गया। तो आपको फीस भी पेमेंट करना पड़ेगा अगर आप अप्लाई करते हैं तो। ऑनलाइन एप्लीकेशन स्टार्ट हो चुका है इसका जो है नौ तारीख से, नौ जनवरी 2023 से, और इसके लास्ट डेट की बात करें तो यहाँ पर 30 जनवरी 2024 इसका लास्ट डेट है। ऑनलाइन एप्लीकेशन 9 जनवरी 2024 से स्टार्ट हुआ और लास्ट डेट 30 जनवरी 2024 रखा गया। इसके पहले आपको अप्लाई कर लेना है। अप्लाई करने में कोई प्रॉब्लम हो रही तो आप वीडियो के नीचे कमेंट कर सकते हैं, इसका वीडियो मैं अलग से बना दूंगा कैसे आपको फॉर्म फिलअप करना है, वैसे आसानी से जाकर इसके वेबसाइट पर अप्लाई कर सकते हैं। पिछला जो वीडियो मैंने बनाया था जो है उसको देखकर भी अप्लाई कर सकते हैं। प्रोसेस सभी का सेम है, कोई अंतर नहीं है। तो दोस्तों I hope video आपके लिए यूजफुल रहा हो। आपको इसी प्रकार वैकेंसी अपडेट के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, और आप इस नोटिफिकेशन को डाउनलोड करना चाहते हो तो आप sail के Official Website पर आकर डाउनलोड कर सकते हैं, लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। तो यहाँ पर देख सकते हैं आपको पहले ही नंबर का नोटिफिकेशन मिल जाएगा। यहाँ पर दुर्गापुर स्टील प्लांट के अंतर्गत जो वैकेंसी है इसको डाउनलोड करके आप अच्छे से रीड कर सकते हैं। और इससे रिलेटेड आपको कोई भी इन्फॉर्मेशन चाहिए तो वीडियो आप जो है चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए और साथ ही वीडियो के नीचे कमेंट कर सकते हैं। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।